हेलो एवरीवन, तो चलिए कल के मार्केट का एनालिसिस कर लेते हैं और देख लेते हैं कैसे हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं, क्या मेन सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस रहने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर Nifty की। Nifty डेली टाइम फ्रेम में अगर आप देखेंगे काफ़ी अच्छी स्ट्रॉन्ग नेगेटिव कैंडल बन चुकी है दोस्तों यहाँ पे। Let's see दोस्तों अभी इसके अकॉर्डिंग मार्केट हमें और कितना डाउन साइड का मूव दे सकता है। तो 15 मिनट में चलने से पहले आज हम चलेंगे सबसे पहले आवरली टाइम फ्रेम में। और दोस्तों यहाँ पर अगर हम ये ट्रेंड लाइन मार्क करें, ओके, ये देखिए यहाँ पे जब हम ट्रेंड लाइन मार्क करते हैं तो देखते हैं यहाँ पे जो मार्केट आज रुका है एग्जैक्टली वो एक सपोर्ट का लेवल है दोस्तों। और अगर हम यहाँ पे बात करें, हम जैसे कि डिस्कशन कर रहे थे कि ये हमने एक inverted head and shoulder pattern लिया हुआ था, एग्जैक्टली नेक लाइन पर है दोस्तों मार्केट। वैसे तो जो ये पैटर्न बना हुआ है अगर आप देखेंगे यहाँ पे मार्केट नीचे आया, थोड़ा यहाँ पर साइडवेज रहा मार्केट एंड उसके बाद काफ़ी अच्छा फॉल आया। अब दोस्तों हमें कैसे यहाँ पे ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, देखिए यहाँ पे क्या सिनेरियो है, ये एक सपोर्ट का लेवल है, इसके नीचे दोस्तों मार्केट फ्लैट ओपन होता है तो बेसिकली हमें रीटेस्ट का वेट करना है। रीटेस्ट होकर अगर सस्टेन होता है तो हम इसमें काफ़ी अच्छे और पुट साइड के ट्रेड एग्जीक्यूट कर पाएंगे, ठीक है। रीटेस्ट क्यों इंपॉर्टेंट है दोस्तों, यहाँ पर देखिए यहाँ पे सपोर्ट का लेवल है प्लस नेक लाइन है। ऐसा नहीं हो मार्केट फ्लैट ओपन हो या हल्का सा गैप डाउन ओपन होके फिर वापस से मार्केट में दोस्तों एक बुलिश का रिवर्सल आपको देखने मिल जाए, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखेंगे काफ़ी अच्छा इंपॉर्टेंट लेवल है, यहाँ से मार्केट रिवर्स हो सकता है ऊपर की तरफ। तो बेसिकली दोस्तों रीटेस्ट होकर अगर सस्टेन होता है तो हम पुट साइड जा सकते हैं। टारगेट का लेवल अगर आप देखेंगे इसमें प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग दोस्तों, तो यहाँ पे एक मेन लेवल है 21,449, ओके, तो ये हमारा टारगेट का लेवल बन सकता है इसमें। अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होता है तो ध्यान रखिए यहाँ से मार्केट कॉन्टिन्यूसली ऊपर की तरफ रिवर्स हो सकता है। अगर रिवर्स होता है दोस्तों यहाँ पे सस्टेन होता है तो सस्टेन कैसे पता चलेगा सस्टेन हो गया है, तो यहाँ पे आप ये ट्रेंड लाइन मार्क कर लीजिए आज के प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग, ओके। इसके ऊपर दोस्तों मार्केट अगर रीटेस्ट होकर सस्टेन हो जाता है यहाँ पे तो डेफिनेटली मार्केट रिवर्स हो सकता है, जिस कंडीशन में हमारे टारगेट के लेवल इस हाई तक बन सकते हैं कॉल साइड के, जो कि आपके रहेंगे 22,132। और दोस्तों यहाँ पे अगर हम टारगेट का लेवल निकाल लें इस inverted head and shoulder pattern के अकॉर्डिंग, तो यहाँ पे आप देखेंगे, ये देखिए यहाँ पे रखेंगे तो इसके बाद जो दोस्तों हमारा नेक्स्ट टारगेट का लेवल निकल कर आएगा वो आएगा 22,440। तो इस तरीके से दोस्तों हम Nifty के अंदर ट्रेड कर पाएंगे कल के दिन में, ओके। बट आपको ध्यान रखना है यहाँ पे जो पुट साइड के ट्रेड मिलेंगे ये ट्रैप हो सकते हैं पुट साइड की तरफ। रीटेस्ट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, यहाँ पे रीटेस्ट होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर बहुत ज़्यादा गैप डाउन ओपन अगर मार्केट होता है दोस्तों तो ज़्यादा चांसेस है मार्केट में एक रिकवरी आती हुई हमें दिख सकती है बुलिश की मूव की। तो ये दोस्तों ओवरऑल Nifty का एनालिसिस है। आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे अब हम Banknifty की। यस एवरीवन, Banknifty का चार्ट पैटर्न अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो ये दोस्तों मार्केट नीचे आया और जैसे कि हमने डिस्कशन किया था यहाँ पर कि दोस्तों ये एक inverted head and shoulder pattern हो सकता है, मार्केट नीचे आ सकता है इसका राइट शोल्डर कंप्लीट करने के लिए। अभी हम और डिस्कस करेंगे 15 मिनट के टाइम फ्रेम में। फिलहाल मार्केट नीचे आया, रिजेक्शन ले गया। अभी let's see दोस्तों हमें यहाँ पर और कैसे ट्रेड एग्जीक्यूट करने के मौके मिल सकते हैं, तो इसको भी हम देख लेंगे एक बार आवरली टाइम फ्रेम में क्या यहाँ पर कोई सपोर्ट या रेजिस्टेंस कुछ ऐसा है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो दोस्तों मार्केट में ऑलरेडी हमारा ये चैनल था जो हमने मार्क किया हुआ था। मार्केट ने देखिए हमने कल डिस्कशन किया था, मार्केट के नीचे आए, रीटेस्ट होने के बाद अगर एंट्री देता है तो आप पुट साइड जा सकते हैं। एग्जैक्टली आपको रीटेस्ट होने के बाद ही यहाँ पर आज एंट्री देखने के लिए मिली है। अभी क्या है दोस्तों, यहाँ पे ये सपोर्ट का लेवल मार्केट एग्जैक्टली 45,702 पे सपोर्ट ले रहा है, ठीक है। और यहाँ पे अगर दोस्तों हम अब देखें कैसे ट्रेड करना है, तो देखिए यहाँ पे हमने डिस्कशन किया था इस टोटल मूव का फिबोनाची रिट्रेसमेंट के अकॉर्डिंग आप टारगेट ले सकते हैं। अगर आप देखेंगे आज की पहली कैंडल ने दोस्तों 50% टच कर दिया था, नेक्स्ट टारगेट का लेवल इसमें हो सकता है लगभग 45,413 एंड इसके बाद भी दोस्तों मार्केट में बहुत ज़्यादा तेज फॉल आ जाता है, ओके, ज़्यादा बेरिश होता है मार्केट, तो 45,000 इसका एक टारगेट हो सकता है 78% का। तो इस तरीके से दोस्तों हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। ध्यान रखिए दोस्तों मार्केट अगर गैप डाउन वगैरह खुलता है यहाँ पे, थोड़ा आरएसआई पे फोकस करें। अगर आप 15 मिनट के टाइम फ्रेम में ट्रेड करते हैं दोस्तों, तो अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो एग्जैक्टली मार्केट ने दोस्तों यहाँ पर लो टच किया है और अगर आप आरएसआई को देखेंगे तो आरएसआई यहाँ पे बुलिश डाइवर्जेंस में है। तो कल दोस्तों अगर मार्केट नीचे की तरफ मूव करता है यहाँ से, ओके, फ्लैट ओपन होके करे या फिर गैप डाउन ओपन होने के बाद, थोड़ा आरएसआई पे फोकस रखिएगा। अगर आरएसआई यहाँ पे बुलिश डाइवर्जेंस में होता है दोस्तों, तो मार्केट यहाँ से आपको एक अच्छा रिवर्सल भी दे सकता है, ओके। तो ट्रैप हो सकते हैं पुट साइड के ट्रेडर्स, तो यहाँ पे थोड़ा सा इस चीज़ का ध्यान रखेंगे, ओके। अब अगर हमें कॉल साइड के ट्रेड करने हैं तो कैसे करेंगे, तो देखिए बेसिकली दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखें अभी तो ये आपको कुछ डबल बॉटम टाइप का सिनेरियो दिखेगा एंड 50% का दोस्तों यहाँ पर रिट्रेसमेंट भी आ चुका है मार्केट के अंदर, मतलब करेक्शन हो चुका है। यहाँ से अगर कोई हमें बुलिश का कैंडल मिलता है दोस्तों तो हम डेफिनेटली कॉल साइड की तरफ जा पाएंगे। टारगेट का लेवल देखिए, एक तो पहला ये हो जाएगा 46,053, ओके, और इसके ऊपर मार्केट अगर सस्टेन होता है तो हम ये चैनल हटा देंगे दोस्तों अब, क्योंकि इस चैनल का वर्क ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पे उठा के इसका टारगेट निकालेंगे, ओके। तो ये उठा के दोस्तों हम रखेंगे यहाँ पे। अगर हमें इस लेवल के बाद दोबारा से ट्रेड मिलता है तो हमारा नेक्स्ट टारगेट का लेवल दोस्तों निकल कर आ रहा है लगभग आपका 46,392 एंड इसके बाद दोस्तों मार्केट और भी ज़्यादा सस्टेन हो जाता है तो हमारा ये पूरा नेक लाइन जो कि हमारा inverted head and shoulder pattern हमने डिस्कशन किया था दोस्तों, थोड़ा सा यहाँ पर ये सेक्शन में मतलब मार्केट टच नहीं किया है, बट इतना थोड़ा बहुत दोस्तों हम यहाँ पर इग्नोर कर, किया जा सकता है चीज़ों को। तो यहाँ पर ये देखिए मार्केट में कुछ इस तरीके से रिवर्सल आने की उम्मीद है। Let's see दोस्तों आ पाता है रिवर्सल या नहीं कल के दिन में, बट कुछ इस तरीके से आपको ट्रेड करने हैं। कॉल साइड के अगर मिलते हैं एंड पुट साइड दोस्तों फ्लैट ओपन होता है या फिर गैप डाउन ओपन होता है according to opportunity, okay, put side जा सकते हैं, बट आपको फिबोनाची रिट्रेसमेंट के अकॉर्डिंग जो लेवल हमने यहाँ पे मार्क किए हैं उन लेवल टू लेवल आप ट्रेड करें। ऐसा ना सोचें कि मार्केट बहुत ज़्यादा बेरिश हो जाएगा और आप ओटीएम वगैरह बाय कर लें, तो ऐसी गलती मत कीजिएगा, ठीक है ना। एंटिसिपेशन में ट्रेड बिल्कुल नहीं करना है। तो ओवरऑल दोस्तों ये अपना Banknifty का एनालिसिस है। आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे फिन Nifty की। यस एवरीवन, अगर आप यहाँ पर देखेंगे फिन Nifty को डेली टाइम फ्रेम में, तो यहाँ पर भी हमें एक नेगेटिव की बढ़िया कैंडल मिली हुई है। Let's see दोस्तों इसमें क्या सिनेरियो निकल कर आ रहे हैं। अगर हम आवरली टाइम फ्रेम में देखेंगे तो यहाँ पर भी कुछ खास नहीं है दोस्तों। हमने जो डिस्कशन किया था चैनल, यहाँ पे एग्जैक्टली मार्केट ने देखिए यहाँ पे उसी चैनल के अकॉर्डिंग दोस्तों वर्क किया है, ओके।
तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे मार्केट नीचे आ चुका है और ओवरऑल हमने डिस्कशन किया था, तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो फिबोनाची रिट्रेसमेंट के अकॉर्डिंग 61% का टारगेट इसमें कंप्लीट हो चुका है फिन Nifty के अंदर। तो अब हमारा आगे का नेक्स्ट मूव क्या होगा? देखिए अगर फ्लैट मार्केट ओपन होता है या गैप डाउन ओपन होता है दोस्तों, ध्यान रखिए इस नेक्स्ट जो टारगेट का लेवल है 78% है 20,118 एंड कल दोस्तों इसकी एक्सपायरी भी है, तो एंटिसिपेशन वाले ट्रेड तो बिल्कुल मत कीजिएगा। और एग्जैक्टली अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो हमने दोस्तों इसमें भी पहले डिस्कशन कर लिया कि यहाँ पर भी एक inverted head and shoulder pattern हो सकता है। तो दोस्तों मार्केट को अगर ये inverted head and shoulder pattern बनाना है तो कल का दिन काफ़ी अच्छा है। ओके, मार्केट गैप डाउन खुल गया, पहले नीचे की तरफ जाके एंड ये राइट शोल्डर दोस्तों कंप्लीट कर सकता है, ऊपर की तरफ मार्केट वापस रिवर्स आ सकता है। तो काफ़ी अच्छे हमें बुलिश रिवर्सल के ट्रेड मिल सकते हैं दोस्तों अगर मार्केट को ये inverted head and shoulder pattern बनाना है। तो बेसिकली हमें यहाँ पर क्या करना है, देखिए मार्केट पुट साइड की तरफ जाता है, फ्लैट ओपन होता है या फिर गैप डाउन ओपन होता है, थोड़ा सा वेट कीजिएगा। अगर फ्लैट ओपन होता है तो डेफिनेटली स्कैल्पिंग वगैरह कर सकते हैं आप 20,118 के लेवल तक। बट दोस्तों मार्केट गैप डाउन ओपन हुआ तो थोड़ा वेट कीजिएगा, मार्केट अगर गैप डाउन खुलने के बाद थोड़ा ऊपर आके फिर वापस जाता है नीचे तो पुट साइड जाएं, अदरवाइज मार्केट दोस्तों हमें रिवर्सल दे सकता है बुलिश का। ओके, तो यहाँ पे पुट साइड किस तरीके से ट्रेड हो सकते हैं और काफ़ी ज़्यादा मार्केट डाउन हो जाता है दोस्तों। तो पहला टारगेट का लेवल अपना 20,118 एंड इसके बाद नेक्स्ट टारगेट का लेवल अपना ऑलमोस्ट दोस्तों 19,935 तक का रहेगा। तो ये दोस्तों पुट साइड के ट्रेड की बात हो गई। अगर मार्केट रिवर्स होता है तो डेफिनेटली हम कॉल साइड के ट्रेड कर सकते हैं 20,800 के लेवल तक। ओके, तो दोस्तों इस तरीके से कल हम फिर Nifty में ट्रेड एग्जीक्यूट कर पाएंगे। ओके एवरीवन, तो ये अपना एनालिसिस है। We hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Jai Hind, Vande Mataram. Thank you for watching.